Hello friends, welcome back to my new video. So guys, फ़िलहाल अभी मैं आ चुका हूँ घर के बाहर। कुछ इस तरीके का आप व्यू देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और मेरे साथ ये है छोटा सा लड़का और उसकी यह रही कुछ इस तरीके की cycle. सो आज हम बहुत ही ज़्यादा extreme Offroading तो नहीं, बट थोड़ी सी offroading करने वाले हैं, वो भी इस cycle से। ये जो कि इस लड़के का cycle है, मेरा वाला cycle अभी मैंने घर पे डाल दिया। सो चलो अभी इसको बिना देरी किए करते हैं offroading को स्टार्ट।
तो गाइस अभी फ़िलहाल जो कि ये मैं बैठ चुका हूँ cycle के ऊपर और cycle हो चुकी है फुल चलने के लिए तैयार। और आज हम करेंगे इसकी offroading, वो भी village road में। इसको village ही कहते हैं जहाँ पे अभी हम रहते हैं। और मेरे पीछे बैठा ये लड़का जिसकी ये होने वाली है cycle. सो अभी ये कह रहा है भैया थोड़ा सा इसको काम है। सो गाइस अभी थोड़ा सा हम इसको रुका के रखते हैं cycle को और अब हम गाइस चलते हैं। सो आप आगे आप देख ही सकते हो, थोड़ा सा ये हमने मोबाइल नीचे ही रखा है, because अगर ज़्यादा ऊपर रखेंगे तो थोड़ा सा नीचे का व्यूज़ आपको न्यू नीचे वाला cycle आपको अच्छे तरीके से नहीं दिखेगा। सो अभी हम जाने वाले हैं थोड़ा सा लगभग 10 मिनट की दूरी पे और वो रास्ता अभी कुछ ही समय में आने वाला है। और ये आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक खतरनाक पत्थर हो रहे हैं। अगर थोड़ा सा अनट्रेन बंदा होगा तो वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी गिर जाएगा। और अभी हम जो कि डबलिंग पे डबलिंग पे cycle के पेडल वैसे ही बहुत ही ज़्यादा भारी होते हैं गाइस, आपको क्या ही बताएं। और फ़िलहाल जो कि है, अगर आप सभी चैनल पे नए हो तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। मुझे पता है न्यू व्यूअर्स ज़्यादा सब्सक्राइब तो नहीं करेंगे, बट हाँ गाइस फिर भी आप ज़रूर से सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिएगा। और अभी फ़िलहाल हम उस जगह पे पहुंच चुके हैं जहां पे पंप है और ये रही वो जगह, बट अभी आपको ये पंप नहीं दिखेगा मोबाइल के ऊपर, because हमने मोबाइल को अच्छे तरीके से कर दिया नीचे की तरफ फिट। और अभी हम निकल रहे हैं नीचे वाले offroading रास्ते की तरफ। ये आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा झटके लग रहे हैं गाइस। अभी हमें वो क्या है ना, अभी मोबाइल में उतना पता नहीं चलेगा, लेकिन असल में रियल में बहुत लग रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो पानी ही पानी, यहीं पे यही वो जगह है जहाँ पे पंप है। और अभी हम थोड़ा सा कट खा रहे हैं आगे के लिए। यहाँ पे आप गाड़ी भी देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा प्यारी हो रही है। और अभी फ़िलहाल जो कि है इसका पाँव टायर के अंदर फंस गया था। सो अभी फ़िलहाल फाइनली वो निकल गया और अब मैं चलता हूँ आगे के लिए फुल पावर। सो आप अभी इस वीडियो में बने रहिएगा। और इसकी ब्रेक आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा टाइट है, पर ये लगती नहीं है, लेकिन आज हम फिर भी रिस्क लेते हैं, देखते हैं आज होता है क्या और क्या नहीं। सो चलो अभी हम चलते हैं आगे और फिर उसके बाद आपसे मिलते हैं। सो फ़िलहाल गाइज यहाँ पे आप देखते हो रेत ही रेत, रेत में थोड़ा सा cycle क्या है ना, थोड़े से पेडल भारी हो जाते हैं और ज़्यादा जितने पहले भारी होते हैं। और अब तो असली बहुत ही ज़्यादा extreme Offroading वाला रास्ता आ गया। मुझे लगा नहीं था हम ऐसी offroading करेंगे, बट बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक offroading होगी। और उसके चारों ओर आप देखते हो रोड के हरियाली ही हरियाली, बहुत ही ज़्यादा मस्त लगती है। और अभी फ़िलहाल जो कि है हम निकल गए cycle आप देख सकते हो एकदम हिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। और अब हम देखते हैं क्या होता है।
गाइस अभी फ़िलहाल मैं और ये विहान अभी जो कि इस ढाल के सामने आ चुके हैं कुछ इस तरीके का। इधर पे बहुत ही ज़्यादा गंद है, ये बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो थोड़ा सा गंदा पॉन्ड हो रखा है, जैसे कि आम पॉन्ड्स होते हैं। और गाइस फ़िलहाल अभी हम बाल बाल बच गए cycle से, अभी हमारा बहुत ही ज़्यादा खतरनाक वाला एक्सीडेंट होते होते रह गया, आपको क्या ही बताएँ। और बाकी आप ये देख सकते हो उसकी लंबाई बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, कुछ इस तरीके से ये इसकी गहराई कम से कम बारह फुट नीचे है। सो गाइस ये आप देख सकते हो पॉन्ड के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ग्रीन ग्रीन एल्गी जम रखा है कुछ इस तरीके से, जिससे कि जो पानी के अंदर जीव जंतु होते हैं उनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, पर इसके अंदर ऐसा कोई नहीं है। और आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके की सीढ़ियाँ बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई हैं और ये सीढ़ियाँ बहुत ज़्यादा नीचे तक हैं, ये तीन सीढ़ियाँ बिल्कुल भी नहीं है। और गर्मियों जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाती है, तब ये जो तालाब है बहुत ही ज़्यादा सूख जाता है। और ये रहा कुछ इस तरीके का cycle, अभी इसकी ब्रेक भी जो कि फेल हो गई थी। और कैसा लगा आपको ये तालाब बताइएगा हमें ज़रूर कमेंट में। और ये रहा कुछ इस तरीके का इसका ब्लैक कलर का थोड़ा सा छोटा और थोड़ा सा बड़ा गेट, और उसी के साथ में ये बिल्कुल पूरा ओपन एरिया है, बिल्कुल खुला है। और उसी के साथ में थोड़ा सा गाइस थोड़ा खतरा भी है, बिकॉज़ इसी के साथ में एक बहुत बड़ा ह्यूज अमाउंट वाला ट्रांसफार्मर भी है। और उसके सामने पंद्रह अगस्त के दिन यहाँ पे एक झंडा भी फहराया गया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और गाइस अगर आप न्यू व्यूअर हो तो चैनल को भी ज़रूर से कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। पॉन्ड के साथ ही में है गाइस ये वाला बहुत ही ज़्यादा बड़ा सा मंदिर, आप देख सकते हो। इधर पे ये लगा है कुछ इस तरीके का इंस्ट्रक्शन वाला बोर्ड, और ये रहा इसका गेट, और अंदर से आप देख सकते हो विजिटिंग पॉइंट, और उसके ऊपर ये चिनार का पेड़ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और इसके अंदर है बहुत बड़ी शिवलिंग जो कि बहुत ज़्यादा देखने में मस्त लगती है। और अभी फ़िलहाल गाइस व्लॉग फाइनली हो चुका है शूट, और अब मैं निकलता हूँ घर के लिए।
फ़िलहाल जो कि मैं घर पहुँच चुका हूँ और अभी बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया है, जैसे कि आप पीछे देख सकते हो यहाँ पे एक पेड़ लगा है जो बिल्कुल काला ही काला एकदम दिख रहा है। अभी अंधेरा हो गया है ना, सो उसकी वजह से ये पेड़ बहुत ज़्यादा काला दिख रहा है।
और फ्रेंड्स एक लास्ट इंपॉर्टेंट बात मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। गाइस मैं रोज़ प्रैक्ट सोचता हूँ कि डेली व्लॉगिंग करूँ, डेली व्लॉगिंग करूँ, पर क्या होता है ना गाइस, कभी-कभी थोड़ा टाइम नहीं मिल जाता है और कभी-कभी मैं किसी और कामों में व्यस्त हो जाता है हो जाता हूँ। सो अभी फ़िलहाल लगता है तीन चार दिन के बाद होने वाले हैं हमारे एग्ज़ाम, और उसके बाद ही शायद से सात आठ दिन के बाद शायद मुझे लगता है मैं डेली व्लॉगिंग को कंटिन्यू करूँगा और बिल्कुल नॉर्मल व्लॉग लाऊंगा, और थोड़े अच्छे व्लॉग भी आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा मस्त मस्त आएंगे। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। और अभी फ़िलहाल बज रहे हैं आठ, और लगभग दो घंटे के बाद मैं करता हूँ एडिटिंग स्टार्ट, और फिर उसके बाद कल सुबह ये व्लॉग आठ बजे आ जाएगा।